नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Mradul Trivedi यूट्यूब चैनल पर। तो आज से हम शुरू करेंगे, ओके, क्योंकि हमने अभी बीच में ब्रेक ले लिया था, लेकिन अब हम इस चीज़ को कंप्लीट करेंगे, ओके। जो भी सीरीज़ हमारी बाकी रह गई हैं उन्हें भी हम कंप्लीट करेंगे। तो ये है आपका top 200 idioms and phrases, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली हैं। तो यदि आप इसका Pdf चाहते हैं, ओके, यदि आप वीडियो से पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो से कीजिए, और यदि आपको वीडियो से नहीं पढ़ना है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां पर इसकी Pdf मिल जाएगी। लगभग 10 पेज हैं इसमें, ओके। तो आप उसे ऐसे भी याद कर सकते हैं, और यदि आप वीडियो से करना चाहें तो वीडियो से कर लीजिए, ओके। तो चलिए शुरू करते हैं। Number first, a red letter day. A red letter day an important day, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डे, महत्वपूर्ण दिन जो हमें हमेशा याद रहता है, ओके। नेक्स्ट है हमारा face the music. Face the music, face the difficulties या फिर परिस्थितियों को भुगतना, या फिर कॉन्सिक्वेंसेज यानी क्या होता है परिस्थितियां, to bear the consequences, okay, या फिर बोल सकते हैं हम किए हुए का परिणाम भुगतना, जो आप कर चुके हो उस पर क्या करना, परिणाम भुगतना उसके, okay. To smell a rat, to smell a rat, suspect something wrong, कहीं पर कुछ गलत होने की संभावना होना, ओके, या फिर हम बोल सकते हैं दाल में कुछ काला होना, ओके, या फिर संदेह होना। नेक्स्ट है हमारा अ वाइल्ड गूस चेज, ठीक है, अ वाइल्ड गूस चेज यानी क्या होता है यूजलेस सर्च, या फिर बोल सकते हैं अनप्रॉफिटेबल एडवेंचर, जो हमें कुछ भी प्राप्त ना करे, ठीक है, जिससे हमें कुछ भी प्राप्त ना हो, निरर्थक हो, ओके, यूजलेस सर्च हो, ओके। नेक्स्ट हमारा by fits and starts. By fits, fits and starts यानी क्या होता है इरेगुलरली या फिर अनियमित रूप से किसी चीज़ को करना या रुक रुक कर किसी चीज़ को करना, okay, by fits and starts. Next हमारा a hard nut to crack, ठीक है, हार्ड से अलग ही समझ में आ रहा है, ठीक है, कोई कठिन काम होगा, ओके, उसे हमें क्या करना है, क्रैक करना है। तो देखिए इसका क्या हो जाएगा, लोहे के चबे चबाना या बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम करना, अ टफ चैलेंज बोल सकते हैं इसे हम, okay, a hard nut to crack. Blow one's own trumpet, ठीक है, अलग ही पता चल रहा है, ठीक है, ऑन ट्रम्पेट, खुद की प्रशंसा करना, प्रेज वन सेल्फ, ओके, अपने मियाँ मिट्ठू बनाना, ठीक है, या फिर बोल सकते हैं हम खुद की तारीफ करना, okay. By leaps and bounds, by leaps and bounds यानी होता है वेरी क्विकली, किसी काम को बहुत ही जल्दी से या फिर शीघ्रता से कर लेना, ओके, या फिर बोल सकते हैं दिन दुगनी रात चौगनी, या बहुत तेजी से कभी, बहुत तेजी से क्या करना, उन्नति करना, ओके, रैपिडली उन्नति करना, okay. Once in a blue moon, ठीक है, ब्लू मून हमें कब दिखाई देता है, रेयरली, कभी कभार ही हमें ब्लू मून दिखाई देता है, तो ये क्या हो जाएगा, कभी कभार, ओके। नेक्स्ट हमारा a bolt from the blue. A bolt from the blue यानी क्या होता है आकस्मिक घटना, ओके, जिसकी हमने सोचा भी नहीं था, ऐसी घटना घट जाना, ओके, बहुत ही बुरी घटना हो जाना, उसे हम बोल सकते हैं a bolt from the blue, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा at one's wits end. At one's wits end यानी क्या होता है समस्याओं में इतना चिंतित होना कि पता ही नहीं आगे क्या करना है, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं बर्बादी की कगार पर होना, ओके, या फिर पूरी तरह परेशान हो जाना, पजल्ड हो जाना, ओके, या फिर परप्लेक्स्ड, ठीक है, परप्लेक्स यानी भी होता है जटिल, ठीक है, परप्लेक्स यानी समझ से बाहर हो जाना, ठीक है, फंस जाना किसी चीज़ में, okay, at one's wits end.
नेक्स्ट हमारा at the drop of a hat, okay, किसी भी काम को तुरंत हाल की हाल कर देना, okay, at the drop of a hat, okay, किसी भी काम को इंस्टेंटली कर देना, okay. Break the ice, break the ice यानी चुप्पी तोड़ना, ओके, बोलना शुरू कर देना, ओके, या फिर बोल सकते हैं बातचीत शुरू कर देना। नेक्स्ट हमारा बरी the हेटेज, ठीक है, बरी द हेटेज यानी क्या होता है, झगड़े को ख़त्म कर देना या फिर शांति बनाए रखना। Forget, forget past quarrels, okay, जो हमारी पुरानी लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं, उसे क्या कर देना, भूल जाना, बरी द हेटेज। नेक्स्ट हमारा cock and bull story, okay, बहुत ही बेसिर पैर की कहानी, ओके, या फिर एक ऐसी कहानी जो बहुत ही ज़्यादा भद्दी हो, कोई सेंस ना हो उसका, okay, cock and bull story. Next है हमारा feather one own nest, okay, इसका मतलब क्या होता है, बेईमानी कर कर पैसा कमाना, धन कमाना, ओके, या फिर हम बोल सकते हैं make money in a improper way. Next हमारा leave no stone unturned, okay, हर संभव प्रयास करना किसी भी चीज़ को प्राप्त करने के लिए हमें खून पसीना एक करना होता है, ओके, हर संभव प्रयास करना पड़ता है। नेक्स्ट है हमारा spill the beans, spill the beans यानी होता है रहस्य को उजागर कर देना, या फिर हम बोल सकते हैं गिव अवे अ सीक्रेट, रहस्य को क्या कर देना, उजागर कर देना। नेक्स्ट है हमारा to be under the weather, okay, जब आप वेदर की चपेट में आ जाते हो, मौसम की चपेट में आ जाते हो, तो आप क्या हो जाते हो, बीमार हो जाते हो, okay, to be under the weather. Next है हमारा to end in smoke, okay, कोई भी परिणाम ना निकलना, कोई भी रिजल्ट ना निकलना, end without any practical result, ठीक है, end without any practical result, या फिर बोल सकते हैं यील्ड नो रिजल्ट। नेक्स्ट हमारा to flog a dead horse, okay, बेमतलब की चीज़ पर एफर्ट लगाना जो कभी जीत ही नहीं सकता है, okay, to attempt to do the impossible, okay. Next है हमारा to have the gift of the gab, okay, इसका मतलब क्या होता है, बोलने की कला, या फिर हम बोल सकते हैं वाक्पटुता, ओके, एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत अच्छा होता है बोलने में, उसे बोलते हैं हम to have the gift of the gab. Next हमारा to read between the lines, इसका मतलब क्या होता है, जो, अ, लाइन दी हुई है उसके अंदर के भाव को समझना, इसका मतलब क्या होता है, छुपे हुए अर्थ को निकालना या उसके अंदर की भावनाओं को समझना। नेक्स्ट है हमारा to turn a deaf ear, okay, इसका मतलब क्या होता है, किसी भी व्यक्ति को अनसुना कर देना, ओके, उसे ऐसा दिखाना कि आपने उस पर ध्यान ही नहीं दिया, to turn a deaf ear, या बोल सकते हैं डिसरिगार्ड, ठीक है, रिफ्यूज टू ओबे, या फिर टू बी इंडिफरेंट, या फिर नेग्लेक्टेड। नेग्लेक्टेड यानी होता है नेग्लेक्ट कर देना, किसी व्यक्ति पर ध्यान ना देना, okay. A dark horse, a dark horse यानी होता है अप्रत्याशित विजेता, एक ऐसा विजेता जिसकी हमने कल्पना नहीं की थी और वो जीत जाता है, ओके। नेक्स्ट है हमारा a snake in the grass, okay, जब, आ, आस्तीन का सांप, आपने सुना होगा आस्तीन का सांप यानी क्या होता है, गुप्त शत्रु, ओके, जो छुपकर घात करता है, ओके, या फिर छुपकर अटैक करता है, उसे बोलते हैं हम a snake in the grass. Next हमारा स्टोन्स थ्रो, ये कई बार रिपीटेड है, ओके, इसका मतलब क्या होता है, थोड़ी दूर बिल्कुल पास में होना किसी चीज़ का, okay, at a short distance.
नेक्स्ट हमारा एट द इलेवेंथ आवर, ठीक है, एट द इलेवेंथ आवर यानी जब हमारे रात के ग्यारह बजते हैं तब वो क्या रहता है, हमारा आखिरी दिन रहता है, ठीक है, आखिरी मौके पर रहता है बिल्कुल, ठीक है, जब बारह बज के नया हमारा दिन शुरू होता है, तो एट द इलेवेंथ यानी at the very last moment. Barking up the wrong tree यानी क्या होता है, trying to do something in a way that will not work, okay, निरर्थक प्रयास करना, okay, barking up the wrong tree. Next हमारा give a piece of one's mind, okay, इसका मतलब क्या होता है, किसी व्यक्ति को डांटना, फटकारना, स्कॉल्ड करना, ओके, स्कॉल्ड करना या फिर रिप्रीमेंड, ओके, ये मीनिंग मैं आपको करवा चुका हूँ, okay. Give a piece of one's mind यानी क्या होता है, डांटना या फिर फटकारना। In a nutshell, in a nutshell यानी होता है ब्रीफली या फिर कॉन्शियसली, संक्षिप्त होना किसी चीज़ का, ओके, एक्सप्रेस वेरी ब्रीफली, किसी भी चीज़ का संक्षिप्त में विवरण दे देना, in a nutshell. Sailing in the same boat, sailing in the same boat यानी क्या होता है, किसी भी व्यक्ति के, कोई भी जब दो व्यक्ति हैं जब वो सेम डिफिकल्टी में है तब बोलते हैं हम sailing in the same boat, okay, इसका मतलब क्या होता है, उसी कठिन परिस्थिति में होना, okay. See eye to eye, जब आपकी आंखें से आंखें मिल जाती हैं तो वो क्या हो जाता है, एग्रीमेंट हो जाता है, ठीक है, समझौता हो जाता है, okay, to see to eye to eye, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा through thick and thin, through thick and thin यानी होता है हर हाल में, हर परिस्थिति में, okay, in times of good and bad good bad fortune, okay, यदि आपका बुरा समय है या फिर अच्छा समय है, यदि आपका दोस्त साथ देता है तो वो कैसा है, थ्रो थिक एंड थिन, हर परिस्थिति में साथ देने वाला, ओके। नेक्स्ट है हमारा to add fuel to the fire, to add fuel to the fire यानी क्या होता है, किसी भी चीज़ को और बिगाड़ देना, ओके, या फिर आग में घी डाल देना, किसी चीज़ को और बढ़ा देना, किसी के गुस्से को और बढ़ा देना, okay, to add fuel to the fire. To eat a humble pie, to eat a humble pie यानी क्या होता है, एक तरह से सफ़र ह्यूमिलेशन, बहुत ही ज़्यादा अपमानित करना, ओके, नाक रगड़ना, ऐसी स्थिति आ जाना, ओके, या फिर हम बोल सकते हैं जिसमें हम हार जाते हैं, to eat a humble pie. To keep the wolf away from the door, okay, इसका मतलब क्या होता है, भुखमरी से बचना, या फिर हम बोल सकते हैं अवॉइड स्टार्वेशन या to keep off starvation, starvation यानी क्या होता है, भुखमरी, ओके। नेक्स्ट हमारा to take to task, to take to task यानी क्या होता है, किसी व्यक्ति को, okay sorry, to take to task यानी होता है किसी व्यक्ति को बुरी तरह फटकारना, डांटना, रिप्रीमेंड करना, ओके, रिवोक करना, ओके, स्कॉल्ड करना, इन सब का मतलब क्या होता है, किसी व्यक्ति को डांटना, फटकारना, टू टेक टू टास्क, किसी व्यक्ति को कोई टास्क दे देना। Under a cloud, under a cloud यानी होता है किसी भी परिस्थिति के अंदर होना, ठीक है, इस सस्पिशन में होना, या फिर हम बोल सकते हैं, ठीक है, अंडर सस्पिशन या इन डिसग्रेस, डिसग्रेस यानी होता है छुपा हुआ होना, ओके, या हम कौंसिल भी बोल सकते हैं, ओके, या फिर हम बोल सकते हैं शक के दायर में होना। अभी हमने एक और पढ़ा था समथिंग सस्पेक्ट रॉन्ग, ओके, Smell a rat okay next हमारा a bone of contention a bone of contention होता है झगड़े का कारण होना या फिर कॉज ऑफ डिस्प्यूट लड़ाई का कारण होना या फिर cause of quarrel cause of quarrel यानी भी क्या होता है, लड़ाई का कारण होना। नेक्स्ट हमारा close shave a close shave यानी होता है बिल्कुल पास का खतरा या फिर विद्यमान खतरा ओके अ क्लोज शेव बाल बाल बचना। नेक्स्ट हमारा a fish out of water आप ही बताइए जब यदि वाटर से फ़िश यदि बाहर निकल जाएगी तो वो कैसा महसूस करेगी? असहज परिस्थिति, ठीक है, बहुत ही बुरी स्थिति में वो हो जाएगी, वो सांस नहीं ले पाएगी। बैड ब्लड बैड ब्लड यानी होता है एंग्री फीलिंग एनिमिटी होना, दुश्मनी होना या फिर आपसी दुश्मनी होना bad blood be wet behind the ears young and inexperienced होना, ठीक है, अनुभवहीन होना किसी व्यक्ति का। Be wet behind the ears कान का कच्चा बोल सकते हैं हम इसे okay beat around the bush beat around the bush यानी क्या होता है, घुमा फिरा कर बातें करना मेन पॉइंट से क्या कर देना, भटक जाना अवॉइडिंग द मेन टॉपिक जो मेन टॉपिक पर बात करनी चाहिए उस पर बात ना करते हुए इधर उधर की बातें करना beat around the bush best of both worlds ठीक है, दोनों हाथ में लड्डू, हर प्रकार से लाभ लेना, ठीक है, हर तरह से प्रॉफिट कमाना ओके या फिर हम ऑल द एडवांटेज आपको जो भी एडवांटेज मिल रहे हैं तो इधर से भी एडवांटेज लो और उधर से भी ओके नेक्स्ट है हमारा call it a day call it a day यानी क्या होता है? संन्यास ले लेना, ठीक है, छोड़ देना किसी व्यक्ति को या फिर आ, सभी लोगों से छोड़कर एक ऐसी दुनिया में चला जाना जहाँ पर कोई किसी को ना जाने okay call it a day catch red handed ठीक है कैच रेड हैंडेड होता है रंगे हाथ पकड़ लेना। जब व्यक्ति कोई अपराध कर रहा है तो उसी टाइम यदि किसी को पकड़ लेते हैं तब हम बोलेंगे कैच रेड हैंडेड नेक्स्ट हमारा cost an arm and a leg okay बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होना, कीमती होना, महँगा होना ओके कॉस्ट इतना ज़्यादा चुकाना कि आर्म भुजाओं से लेकर टांगों तक, ठीक है, इतना पैसा दे देना okay cost an arm a leg next हमारा cry over spilt milk okay जब चिड़िया चुन गई खेत, वही बात है, ठीक है, जब आपका काम करने का दिन था तब आपने किया नहीं और अब आप सोच रहे हो कि ये करें वो करें, तो देखिए क्राई ओवर स्प्लिट मिल्क, जब दूध फैल ही गया है तो अब क्यों रोना उसके बारे में, ओके नेक्स्ट हमारा ग्रीस द पाम, ठीक है, ग्रीस द पाम यानी क्या होता है ब्राइब, रिश्वत लेना, ओके रिश्वत लेना, okay grease the palm. Next हमारा hand in glove, hand in glove यानी होता है घनिष्ठ संबंध, बहुत ही अच्छी मित्रता होना, फ्रेंडली रिलेशनशिप होना, ओके या फिर अच्छी पार्टनरशिप होना, hand in glove. In black and white, in writing में होना, किसी चीज़ का लिखित में होना, लिखित में, okay life from hand to mouth, okay जैसे तैसे गुजर बसर करना, ओके अपना पेट पालना, okay life from hand to mouth. Next है हमारा पुट वंस फुट डाउन, ठीक है, पुट वंस फुट डाउन यानी होता है आ, किसी भी चीज़ में दृढ़ रहना, ओके या फिर दृढ़ कदम उठाना, okay put one's foot down, take a firm stand.
दृढ़ संकल्प लेना। नेक्स्ट हमारा sit on the fence. Sit on the fence यानी होता है दो दुविधाओं में फंस जाना, okay, halting between two opinion, आपने कई बार सुना होगा, ये बहुत बार रिपीटेड है, okay. Sit on the fence, दो दुविधाओं में फंस जाना, दो परेशानियों में फंस जाना और डिसाइड नहीं कर पाना कि हमें करना क्या है। To be all at sea, जब आप सी में होगे तो आप कैसे हो जाओगे, पजल्ड हो जाओगे, असमंजस्य की स्थिति में हो जाओगे, आपको समझ ही नहीं आएगा कि करना क्या है, okay. To pay through the nose, to pay through the nose यानी क्या होता है, pay an extremely high prices, भारी कीमत चुकाना है, ओके, बहुत ज़्यादा पैसे देना, ओके, किसी भी चीज़ की आपको क्या करनी पड़ती है, भारी कीमत चुकानी पड़ती है। यदि सा-, यदि टाइम निकल गया है तो उसकी हमें क्या करना पड़ेगा, to pay through the nose, बहुत ही भारी कीमत उठानी पड़ेगी। To pull one's leg, to pull one's leg यानी होता है किसी की टांग खींचना या किसी का मजाक उड़ाना। To make fool of, okay, playing a joke with someone, okay. मैं जितनी ज़्यादा स्पीड में बोल रहा हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं बीच बीच में अटक रहा हूँ, ओके, तो आप इसे माइंड मत कीजिएगा, ओके। तो देखिए, to take to one's heels, to take to one's heels यानी होता है भाग जाना, फरार हो जाना, एस्केप हो जाना, या फिर हम बोल सकते हैं रन ऑफ, ओके, रन ऑफ यानी रन ऑफ, ठीक है, रन ऑफ यानी भी क्या होता है, भाग जाना, फरार हो जाना, एस्केप हो जाना, okay. A close fisted person यानी होता है अ माइजर, अ कंजूस व्यक्ति, ओके, बहुत ही ज़्यादा कम पैसे खर्च करता है, कंजूसी दिखाता है, उसे बोलते हैं हम, या फिर हम बोल सकते हैं परसीमोनी। परसीमोनी भी एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत कम पैसे खर्च करता है, okay. A man of straw, okay, a man of no substance, या फिर हम बोल सकते हैं कमजोर व्यक्ति, okay, a man of straw. A white elephant, बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होना, ओके, महंगा और परेशानी का स्रोत। यदि आप हाथी पालोगे तो देखो उसे खा-, खिलाना पड़ेगा बहुत, ओके, और उसके लिए जगह भी चाहिए और वो बहुत परेशानियां भी देगा, हालांकि प्रॉफिट भी देगा, लेकिन सबसे ज़्यादा क्या है, अब वाइट एलिफेंट क्या है, जैसे बोलते हैं ना कई लोग कि हाथी पाला क्या पाला, ओके। तो देखिए all moon shine, all moon shine होता है दिखावटी, ऐसा हो सकता है कि सभी मून हो और सभी चमक रहे हों, ऐसा नहीं हो सकता, इसलिए ऑल मून शाइन होता है फार फ्रॉम रियलिटी, रियलिटी से परे होना, okay. An axe of grind, okay, an axe of grind यानी होता है निजी स्वार्थ, खुद का स्वार्थ होना, किसी भी चीज़ को करने के प्रति खुद का स्वार्थ होना, उसे बोलते हैं हम एन एक्स टू ग्राइंड, ठीक है। नेक्स्ट हमारा ball in your court, ball in your court, इसका मतलब क्या होता है, जजमेंट किसके दा-, हाथ में होना, खुद के हाथ में होना, ठीक है। तो जिसे बोल सकते हैं बेल इन your court यानी कि होता है जिम्मेदार होना, कि आप ही इस पर क्या कर सकते हैं, एक्शन ले सकते हैं, जो आगे के जो भी एक्शन होंगे वो आप ले सकते हैं। Bite off more than one can chew, okay, अपनी क्षमता से अधिक काम करना, okay, bite off more than one can chew. Build castle in the air, हवाई किले बनाना या फिर कोरी कल्पनाएँ करना, कुछ सोचना कि हाँ, अरे ये हो गया तो ये हो जाएगा, ये हो गया तो ये हो जाएगा, इसी तरह कल्पनाओं का एक पहाड़ बना देना, ओके, उसे बोलते हैं हम build castle in the air. Chicken hearted, ठीक है, चिकन हार्टेड एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा डरपोक रहता है, किसी भी काम को करने से क्या करता है, डरता है। टिमिड वो हो गया और कावर्डली, इन दोनों का मतलब भी क्या होता है, हाँ, एक ऐसा व्यक्ति जो डरपोक रहता है, ओके। इन हाई स्पिरिट्स यानी क्या होता है, उत्साह से भरपूर, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है, एंथेजियाज्म रहता है, जॉयफुल रहता है, एनर्जेटिक रहता है, ओके। तो देखिए in the nick of time, in the nick of time, in just of time, ठीक है, जस्ट इन टाइम, ओके, बिल्कुल वही टाइम समय पर, या फिर हम बोल सकते हैं एग्जैक्टली वही टाइम जो हम चाहते थे, okay, in the nick of time. Next है हमारा leave you in the lurch. Leave you in the lurch यानी क्या होता है, मझधार में छोड़ देना, अकेला छोड़ देना, जब आपको ज़रूरत है किसी व्यक्ति की और वो आपको छोड़कर चला जाए तो कैसा लगता है, उसी तरह leave you in the lurch. Maiden speech, maiden speech यानी होता है फर्स्ट स्पीच, पहला भाषण बोल सकते हैं, okay, maiden speech first speech या फिर पहला भाषण, ओके। ऑफ एंड ऑन या ऑन एंड ऑफ, ये एसएससी स्टेनोग्राफर में रिपीटेड था, ओके। ऑकेशनली या फिर हम बोल सकते हैं कभी कभार किसी चीज़ का घटित होना। नेक्स्ट है हमारा strain every nerve. Strain every nerve यानी क्या होता है, खून पसीना एक करना, बहुत ही ज़्यादा कठिन हार्ड वर्क करना, वर्क हार्ड करना या फिर हार्ड वर्क करना, okay. Takes after, takes after resemble, अपने पिता की तरह दिखना, अपने माता की तरह दिखना, ओके, टेक्स आफ्टर एक जैसा होना। नेक्स्ट हमारा थ्रो इन the towel, ठीक है, थ्रो इन the towel यानी क्या होता है, हार मान लेना, या फिर हम बोल सकते हैं टू एडमिट डिफीट और फेलियर, ओके, फेलियर को स्वीकार कर लेना या फिर हार मान लेना। टू ब्रिंग टू लाइट, जब आप किसी चीज़ को लाइट में लाओगे तो क्या होगी, दिखने लगेगी, इसका मतलब क्या हो गया कि वो रिवील हो जाएगी, दिखने लगेगी। To get into hot water, to get into trouble, दुविधा में हो जाना, मुसीबत में पड़ जाना, to get into hot water, जब आप हॉट वाटर में हाथ डालोगे तो क्या होगा, आपका हाथ जल जाएगा और आप परेशानी में आ जाओगे, ओके। नेक्स्ट हमारा टू मिस द बस, ठीक है, या फिर मिस the boat, इसका मतलब क्या होता है, किसी भी अपॉर्चुनिटी को खो देना, ओके, मौके को गवा देना, अपॉर्चुनिटी को खो देना। आपको कभी भी अपॉर्चुनिटी को खोना नहीं चाहिए, मैं भी नहीं खोता हूँ, okay. To put up with, to put up with यानी होता है टॉलरेट करना, बर्दाश्त करना, किसी व्यक्ति को सहन करना, okay. To put up with. To take to heart, to take to heart यानी होता है दिल पर ले लेना, ओके, किसी भी चीज़ को दिल पर ले लेना, लोगों की बातों को दिल पर ले लेना, ओके, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए वरना आप बड़े परेशान रहोगे, ओके। नेक्स्ट हमारा turn a blind eye, turn a blind eye, ठीक है, अनदेखा हो जाना, ठीक है, to ignore a situation, facts और रियलिटी, ठीक है, सम-, जो वास्तविकता है उससे क्या कर देना, मुंह फेर लेना, ओके, लेकिन वास्तव में वो होकर ही रहेगी, okay. A blessing in disguise, a blessing in disguise यानी होता है दुख के वे-, भेस में क्या होना, सुख होना, okay, a blessing in disguise. A cake walk, a cake walk अत्यंत सरल, इजी वर्क बोल सकते हैं, या फिर एक्सट्रीमली किसी चीज़ का आसान होना, okay. A chip off the old block, जैसा बाप वैसा बेटा, ठीक है। रिसेंबल यानी भी क्या होता है, सेम होना किसी चीज़ का, ओके। लेकिन a chip of old block का आपको यही लगाना पड़ेगा कि जैसा फादर होते हैं, ओके, जैसे फादर होते हैं वैसे ही बच्चे होते हैं, ओके। नेक्स्ट हमारा to fool's paradise. To fool's paradise यानी क्या होता है, हवाई महल, ठीक है। संभावित परेशानियां नहीं जानना पर खुशी की स्थिति, ठीक है। आपको पता ही नहीं है कि क्या होने वाला है, लेकिन आप उसकी क्या बना रहे हो, आ, मजे कर रहे हो, ठीक है, कि हाँ मेरे साथ अच्छा ही होगा, अच्छा ही होगा, वही चीज़, okay. A man of letter, a man of letter proficient in literary art, या फिर हम बोल सकते हैं विद्वान व्यक्ति, ओके। बहुत ही ज़्यादा लेटर का ज्ञान रहता है, हर चीज़ का ज्ञान रहता है, उसे बोलते हैं हम विद्वान। A piece of cake, a very easy walk, easy task, या फिर अभी आया था, ठीक है, अ केक वॉक, ओके। इसका मतलब क्या होता है, ईजी वर्क। और अ पीस ऑफ केक यानी होता है वेरी ईजी होना। तो देखिए केक मेक से रिलेटेड कुछ भी आए तो इसका मतलब क्या होता है, ईजी से रिलेटेड आप कर लीजिएगा, ओके। एबव बोर्ड यानी होता है हॉनेस्ट एंड फ्रैंक होना, ईमानदार होना, ओके, सच्चा होना, या फिर विदाउट एनी सीक्रेट, ईमानदारी से कुछ भी किसी भी चीज़ को बोल देना। अचल हील्स यानी कि होता है कमजोरी, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो जाना। अब वीकनेस और वेल्यूनरेबल पॉइंट, जब आप बीमार होते हो तो क्या होता है, आप कम, आप में कमजोरी आ जाती है, ठीक है। ऑल ईयर्स, ऑल ईयर्स यानी होता है गौर से सुनना, अपने सभी कानों को खड़े कर लेना, ओके, और बिल्कुल ध्यान से सुनना, okay. An iron will, an iron will यानी होता है दृढ़ संकल्प, ओके, बहुत ही ज़्यादा दृढ़ संकल्प होना किसी भी चीज़ को करने के लिए, ओके, किसी भी एग्जाम को निकालने के लिए एन आयरन will होना चाहिए, ओके। तो लगे रहिए जैसे मैं भी लगाऊं, okay. An open book, an open book यानी होता है खुली किताब, okay. As hard as a nail, as hard as a nail यानी होता है भावहीन होना, ओके, एक ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर बिल्कुल भी फीलिंग्स नहीं होती हैं, okay. At drugs down, at drugs down होता है एनिमी, विरोधी होना, ओके, हॉस्टाइल होना, दुश्मनी होना, जो दूसरों से क्या करता है, विरोध करता है या दुश्मनी रखता है। एट सी, ठीक है, अभी आया भी था इस जैसा एक, ओके। एट सी यानी क्या होता है, परेशानी में हो जाना, दुविधा में हो जाना, ओके। जब आप सी में चले जाओगे तो आप कैसे हो जाओगे, परेशान हो जाओगे, आपको समझ में ही नहीं आएगा कि आपको जाना कहाँ पर है, okay. At sea, at snail pace यानी होता है डू समथिंग वेरी स्लोली, किसी काम को बहुत धीरे धीरे करना। Back seat driver, back seat driver, ठीक है, जो पीछे से एडवाइस दे रहा है, ओके, बिना ज्ञान के मामला में दखल देना। एक इंसान बढ़िया कार चला रहा है, वो बोल रहा है अरे नहीं इधर वाला गियर डाल, ये डाल, तो वही है बैक सीट ड्राइवर, ओके, बिना ज्ञान के मामले में दखल देना। Be glad to see the back of, okay, व्यक्ति के जाने से खुश होना, बहुत ज़्यादा क्या हो जाना, हैप्पी हो जाना। Be happy when a person leaves, be glad to see the back of, okay, किसी को पीछे से जाता हुआ देख रहे हो तो आप क्या हो रहे हो, खुश हो रहे हो आगे से। Be in the air, be in the air होता है विचाराधीन होना, ओके, when an emotion और आइडिया ऑन एवरीवन्स माइंड, ठीक है, कोई चीज़ आपके विचार में होना, be in the air, okay.
बाइट द डस्ट यानी होता है सफ़र अ डिफीट या फिर मर जाना, ओके, भूल जा आ जाना, हार हार जाना, ओके, डाई यानी मर जाना, ओके, डिफीट कर लेना। Carry the day, carry the day win a victory, आप यदि एक बार जीत जाते हो तो आपको रुकना नहीं है, सीधी बात, ओके, जीत हासिल करना, ओके, कैरी द डे यानी क्या होता है जीत हासिल करना, लेकिन आपको रुकना नहीं है उसके बाद, okay. Couch potato, couch potato आलसी व्यक्ति, बहुत ज़्यादा आलसी व्यक्ति, जैसे कुछ लोग मोबाइल में बड़े पड़े पड़े देख रहे हैं और कर रहे हैं, ठीक है, बढ़िया अपनी पढ़ाई कर रहे हैं और पता नहीं कहाँ है दिमाग, ओके। तो कॉच पोटैटो एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा आलसी रहता है। देखिए नेक्स्ट है हमारा die in harness. Die in harness होता है सेवा में रहते हुए मर जाना, ठीक है, सर्वाइव, ठीक है, अपने देश के लिए मर जाना। डाई इन हर्नेस यानी होता है सेवा में, हम सेवा कहाँ पर देते हैं, आर्मी में, नेवी में, ओके, हमारी सेना के रूप में। तो देखिए वो क्या करते हैं, हमारे लिए मर जाते हैं, okay, die in harness. Draw a blank, ठीक है, ड्रॉ अ ब्लैंक यानी होता है असफल हो जाना, फेल हो जाना, ओके, टू बी अनसक्सेसफुल हो जाना, फाइंड नो फेवर, कोई भी फेवर ना प्राप्त कर पाना। फेयर वेदर फ्रेंड, सुख का साथी दुख में साथ नहीं देता है, okay, fair weather, fair weather friend, okay, स्वार्थी मित्र, ओके, जो दुख में साथ नहीं देता है। फॉल फ्लैट, फॉल फ्लैट यानी होता है असफल हो जाना, ओके। नेक्स्ट हमारा feather in one's cap, feather in one cap यानी होता है किसी भी चीज़ को प्राप्त कर लेना, अकॉम्प्लिश कर लेना, ठीक है, अकॉम्प्लिश यानी भी क्या होता है किसी चीज़ को प्राप्त कर लेना और उस पर क्या करना, घमंड करना, proud of, okay. A new and additional destination, distinction, ठीक है, डिस्टिंक्शन यानी क्या होता है चार चाँद लग जाना और नई चीज़ें मिल जाना। फॉर गुड, फॉर गुड यानी होता है हमेशा के लिए, फॉर एवर, फॉर एवर यानी होता है सदा के लिए या फिर हमेशा के लिए, परमानेंटली भी बोल सकते हैं इसे, फॉर गुड हमेशा के लिए। Give vent to something, expressed forcefully, expressed forcefully या फिर किसी की भड़ास निकालना, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा गुस्सा व्यक्त करना अपना, okay. Give vent to something, give vent to something यानी होता है अपनी जो गुस्सा है उसे बाहर निकाल देना, okay. Get on somebody nerves, to be irritated, ठीक है, यदि आप किसी की नर्व्स को दबाओगे तो वो कैसा फील करेगा कि ये मुझे बहुत इरिटेट कर रहा है, ठीक है, किसी की नस खींचना, ओके, मीन्स किसी को बहुत ज़्यादा परेशान करना। नेक्स्ट हमारा to get out of hand, to get out of hand है ना हाथ से निकालना या फिर बेकाबू हो जाना, ओके, या फिर अनकंट्रोलेबल बोल सकते हैं हम इसे। Give someone the cold shoulder, ठीक है, जानबूझकर नज़रअंदाज कर देना किसी व्यक्ति को, give someone the cold shoulder, okay, किसी व्यक्ति को क्या करना, इग्नोर कर देना, okay. Hard and fast, okay, अपरिवर्तनीय, जो हमारे हिटलर था उसके रूल कैसे थे, हार्ड एंड फास्ट थे। Have a finger in every pie, सब कामों में हाथ बटाना या फिर सब बहुत सी चीज़ों में क्या होना, फंसे हुए रहना, एक से अधिक चीज़ों में फंसे हुए रहना, ओके।
नेक्स्ट है हमारा hit the nail on the head. Hit the nail on the head यानी क्या होता है? सटीक जवाब देना। Okay, hit the nail on the head यानी क्या होता है? सटीक जवाब देना, एग्जैक्ट आंसर देना। नेक्स्ट हमारा हैप्सन्स चॉइस। हैप्सन्स चॉइस यानी क्या होता है? कोई विकल्प नहीं। ओके, कोई भी विकल्प नहीं रहना, no real choice at all. Okay, कोई भी अदर ऑप्शन नहीं होना। नेक्स्ट हमारा in a pickle. In a pickle यानी होता है कठिन परिस्थिति में या फिर दुविधा में होना या फिर इन अ ग्रेट ट्रबल में होना। ओके, नेक्स्ट हमारा in the good books. In the good books, ठीक है, यदि आपके पास गुड बुक्स हैं तो कैसे हो आप? पक्ष में होना, इन फेवर विद, किसी के पक्ष में होना। ओके, अच्छे, अच्छा व्यवहार होना, ठीक है, यदि आपका अच्छा व्यवहार है तभी आप एक दूसरे के साथ पक्ष में या साथ में रह सकते हैं। ओके, उनके फेवर कर सकते हैं। इन द लॉन्ग रन यानी इवेंचुअली, ठीक है, आखिरकार मैंने ये प्राप्त कर ही लिया, ठीक है। इन द लॉन्ग रन यानी क्या होता है? Eventually, finally. Okay, in the teeth of, in the teeth of यानी होता है in spite of something. In spite of something यानी प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष विरोध में होना किसी व्यक्ति का, ठीक है, किसी व्यक्ति का क्या करना, विरोध करना। Okay, ins and outs, ins and outs यानी क्या होता है? फुल डिटेल्स, कंप्लीट डिटेल्स होना किसी चीज़ का या फिर पूर्ण विवरण होना। Okay, kill two birds with one stones. Okay, एक तीर से दो निशाने लगाना। ओके, नेक्स्ट हमारा लैंड मी, मी your air, ठीक है, लैंड मी your air यानी कान लगाकर सुनना, ध्यान से सुनना किसी भी बात को। Okay, let the grass grow under one's feet, आप ग्रास को उगते हुए देख रहे हो, कैसा लगेगा? बहुत देर तक उगेगा ना ग्रास तो, तो देखिए टू रिमेन आइडल या फिर निष्क्रिय रहना। Okay, made a clean breast of, okay, अपराध को स्वीकार कर लेना, confess his crime. Okay, confess without reserve. Okay, या फिर अपराध को क्या कर लेना, स्वीकार कर देना। No love lost between, not on good terms या फिर इंटेंस डिसलाइक, कोई भी प्यार नहीं होना, नफरत होना, no love lost between. Next हमारा on tenter hooks. Okay, on tenter hooks यानी क्या होता है? चिंता में होना, बहुत ही ज़्यादा दुविधा में होना, परेशानी में होना, on tenter hooks. On tenter hooks यानी क्या होता है? परेशानी या फिर दुविधा में होना, एनेक्सियस या in suspense and anxiety. Over head and ears, completely पूरी तरह होना। ओके, पार्ट्स एंड पार्सल, ठीक है, पार्ट्स एंड पार्सल यानी होता है एसेंशियल एलिमेंट जो बहुत ही ज़्यादा आवश्यक हो, अनिवार्य हो, इंपॉर्टेंट हो। Okay, played ducks and darks, बहुत ही ज़्यादा पैसे खर्च करना। Okay, play ducks and darks. Next हमारा pull a long face. Pull a long face, look dejected, मुंह लटका लेना, दुखी हो जाना बहुत ज़्यादा। Okay, pull a long face, look dejected. Next हमारा putting the cart before the horse, ठीक है, पहले से ही क्या करना, गलत तरीके से काम करना, doing, doing a thing in a wrong way, गलत तरीके से पैसे कमाना, ठीक है, आपको ये कमेंट करके बताना है कि इसका मतलब क्या होता है। Okay, raining cats and dogs, बहुत ही ज़्यादा मूसलाधार बरस-, बरसात होना, ठीक है, बहुत ज़्यादा पानी बरसना। Okay, raining cats and dogs.
नेक्स्ट हमारा rule the roast. Rule the roast यानी होता है डोमिनेट, ठीक है, शासन करना। हिटलर क्या करता था? शासन करना करता था, ठीक है, to make all the decision, उसे पावर थी हर डिसीजन को लेने के लिए। Okay, run out of steam, उत्साह खत्म हो जाना, एनर्जी खत्म हो जाना। आप यहाँ तक आ गए हो, आपने तेईस मिनट तक वीडियोस देख ली है, ओके, उससे ज़्यादा हो गई होगी, ओके, तो अब आपका उत्साह थोड़ा बहुत कम हो रहा होगा, तो रन आउट ऑफ स्ट्रीम जा रहे हो आप, कहाँ जा रहे हो? रन आउट ऑफ स्ट्रीम जा रहे हो, स्लोली स्लोली, ओके, तो वापस आ जाइए। तो देखिए शेक ऑफ, शेक ऑफ यानी होता है भूल जाना किसी चीज़ को, ठीक है, फॉरगेट कर देना या फिर भूल जाना। नेक्स्ट हमारा सॉफ्ट ऑप्शन, सॉफ्ट ऑप्शन यानी होता है आसान विकल्प, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा ईजी एंड एग्रीएबल ऑप्शन होना, okay. Spick and span, clean and tidy, ये अभी आया था, ये कई बार रिपीट होता है, ये तो आपको याद होना ही चाहिए। स्पीक, स्पिक एंड स्पेन, ये काफ़ी बार रिपीट होता है, ओके, स्पिक एंड स्पेन, किसी चीज़ का साफ सुथरा होना। Stick to his guns, stick to his guns यानी होता है अपनी बात पर अड़े रहना, ओके, बंदूक लगाए रहना, ओके, कि मुझे यही चाहिए, ठीक है। मेंटेन his own opinion, अपने ओपिनियन पर ही डटे रहना। Take the bull by the horn, साहसपूर्वक मुसीबत का सामना करना, to face the difficulties courageously, ठीक है, साहसिकता से, ठीक है, साहसिकता से क्या करना है, किसी भी परिस्थिति का सामना करना। To last straw, to last straw यानी क्या होता है, स्थिति को असहनीय बना देना वाली, ठीक है, स्थितियों को बहुत ही ज़्यादा खराब बना देना। Final problem is in the series, ठीक है, लास्ट स्ट्रॉ जो हमारी स्थिति रहती है उसकी अंतिम, जो अंतिम बिंदु रहता है खत्म होने का, वही है ये, ठीक है, the last straw. The man in the street, okay, आम आदमी, ओके, आम आदमी पार्टी भी है, okay, the man in the street यानी क्या होता है, आम आदमी या साधारण व्यक्ति। नेक्स्ट है हमारा to the pros and cons, ठीक है, the pros and cons यानी होता है साफ, किसी चीज़ का डिसएडवांटेज होना, ठीक है, दो पहलू होते हैं हर चीज़ के, ओके, तो प्रोन्स एंड कॉन्स यानी होता है एक तो एडवांटेज होना और एक होता है डिसएडवांटेज, ओके, किसी भी चीज़ के फ़ायदे भी होते हैं और घाटे भी होते हैं, okay, the pros and cons. Next हमारा the salt of the earth, एक ऐसा व्यक्ति जो ईमानदार हो, हॉनेस्ट हो, ओके, या फिर हम बोल सकते हैं विश्वसनीय, ईमानदार, हॉनेस्ट या फिर रिलायबल, जिस पर हम विश्वास कर सकें, okay. To be on cloud nine, okay, to be on cloud nine होता है टू बी एक्सट्रीमली हैप्पी, बहुत ज़्यादा खुश होना या फिर सातवें आसमान पर चढ़ जाना, okay, to be on cloud nine. Next है हमारा to be taken aback, totally क्या हो जाना, सरप्राइज हो जाना, ओके, यदि आपको कोई चीज़ मिली तो आप क्या हो जाओगे, टू बी टेकन अबैक हो जाओगे, सरप्राइज हो जाओगे, शॉक्ड हो जाओगे, ओके, हक्के बक्के रह जाओगे। नेक्स्ट हमारा to beat about the bush, घुमा फिरा कर बातें करना, ये फिर से रिपीट हो गया, ओके, इधर उधर की बातें ना करके हुए जो मेन पॉइंट है उससे भटक कर इधर उधर की बातें करना। To figure tooth and nails, to fight tooth and nails, sorry, to fight tooth and nails यानी होता है जी जान लगा देना, ओके, पढ़ने के लिए क्या कर लेना, जी जान लगा दीजिए आप, okay. To have something up one sleeve, गुप्त योजना, ओके, सीक्रेट प्लान बोल सकते हैं हम इसे, ओके।
देखिए नेक्स्ट है हमारा to jump on the bandwagon bandwagon क्या पढ़ते हैं इसे? बैंड वॉगन ठीक है bandwagon to follow popular trends ठीक है, जो भी पॉपुलर ट्रेंड चल रहा होता है उस पर आप यदि वीडियोस बनाओगे तो आप वायरल हो जाओगे, ठीक है। बहती गंगा में क्या कर लेना, हाथ धो लेना okay to jump on the bandwagon to keep someone at arm's length ठीक है, दूर से सलाम करना, दूरी बनाए रखना ओके डिस्टेंस बनाए रखना ओके एट स्टोन्स थ्रो आप कमेंट करके बताइए इसका मतलब क्या होता है एट स्टोन्स थ्रो नेक्स्ट हमारा to make both ends meet okay इसका मतलब क्या होता है, किसी तरह गुजर बसर करना या गुजारा करना, थोड़े से पैसे उसी में आप क्या करते हो to make both ends meet okay तो हम किसका यूज़ करेंगे? To make both end meet next हमारा to put a spoke in one's wheel okay किसी भी व्यक्ति के काम में क्या कराना, टांग अड़ाना या फिर रोकना किसी व्यक्ति को कोई काम करने से to put a spoke in one's wheels to take a French leave to take a French leave बिना बताए अवकाश ले लेना ओके बिना अनुमति के अनुपस्थित हो जाना या फिर अवकाश ले लेना। To throw a dust in one's eyes धोखा देना, छल देना ओके आँखों में धूल झोंक देना। नेक्स्ट हमारा to turn over a new leaf okay to change one's behaviour for better नया जीवन शुरू कर देना okay turn down turn down यानी होता है रिजेक्ट कर देना, अस्वीकार कर देना, खंडन कर देना ओके नेक्स्ट हमारा a bird eye view general view okay ऊंचाई से विस्तृत दृश्य दिखता है, ठीक है? एंड ओवरव्यू बोल सकते हैं ओके एक चिड़िया होती है, वो काफ़ी व्यू देख लेती है ऊपर से ओके आप भी जाओगे तो आप भी देख लोगे। A blue eyed boy one who is favourite सबका पसंदीदा रहता है, आँखों का तारा, राज दुलारा रहता है, उसे बोलते हैं a blue eyed boy a bull in a china shop okay an extremely awkward या फिर हम बोल सकते हैं, मैंने इसे अवेकवर्ड पढ़ दिया था तो किसी ने मुझे कमेंट किया था तो ये एक्वर्ड है ओके ऑकवर्ड सॉरी ओके शीश महल में बंदर या अनाड़ी व्यक्ति a carrot and stick approach okay साम दांड, दाम दंड भेद ओके किसी भी तरह आ, किसी चीज़ को प्राप्त कर लेना okay reward and punishment that influence someone's behaviour okay प्रभाव आए उसके जो बिहेवियर में है ओके अ चाइल्ड्स प्ले जो बच्चे खेल सकते हैं वो कैसा काम रहता है बहुत ही आसान काम रहता है okay a child's play something that is very easy a cut off something superior to okay बेहतर समझना किसी व्यक्ति को किसी चीज़ से ओके नेक्स्ट है हमारा a damp squib a damp squib यानी होता है ऊँची दुकान फीके पकवान, निराशाजनक परिणाम मिलना। सोचा था कि हाँ ऐसा होगा, लेकिन कैसा होता है, बहुत ही तुच्छ लेवल का okay a disappointing result a drop in the ocean ठीक है, ऊँट के मुँह में जीरा। एक यदि आप ओशियन में एक ड्रॉप डाल दोगे पानी की तो क्या होगा, कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है, बहुत कम मात्रा होगी। अ गोल्डन मीन यानी होता है बीच का रास्ता ओके और golden mean an honest nest ठीक है ऑनेस्ट नेस्ट यानी क्या होता है, अप्रिय स्थिति होना ओके अप्रिय स्थिति होना एन अनप्लीजेंट सिचुएशन होना।
A laughing stock, a laughing stock यानी हंसी का पात्र, ठीक है, एन ऑब्जेक्ट ऑफ लाफ्टर, जिसे देखकर व्यक्ति हंस सके, ठीक है, अच्छा ही व्यक्ति होगा जिससे इंसान हंस तो रहा है कम से कम। A left handed, a left handed compliment प्रशंसा को अपमानजनक टिप्पणी, ठीक है, ऐसा लगता है कि ये हमारी प्रशंसा कर रहा है लेकिन वो पीछे से क्या कर रहा होता है, बेइज्जती कर रहा होता है, ठीक है, अ लेफ्ट हैंडेड कॉम्प्लीमेंट दे रहा होता है। अ लाइव वायर एक ऐसा व्यक्ति जो जिंदा दिल रहता है, ओके, जिंदा दिल, लाइवली एंड एक्टिव रहता है। A lot on your plate, a lot on your plate, बताइए यदि आपकी प्लेट है ये, इस पर बहुत सारी चीज़ें हैं तो क्या है, आप पर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं, ओके। अ मेयर नेस्ट यानी अ डिफिकल्ट सिचुएशन, जटिल या भ्रामक स्थिति होना, ओके, अ मेयर नेस्ट, ठीक है, a mare nest. A needle in a haystack, okay, घास के ढेर में सुई ढूंढने जैसा। आपने देखा होगा कोई भी चीज़ को, जैसे एरर होती हैं तो एरर हमारे लिए कभी-कभी कैसी बन जाती हैं, a needle in a haystack, okay. A penny for your thoughts, okay, a penny of your, for your thoughts यानी क्या होता है, कोई क्या सोच रहा है यह पूछने का तरीका, okay. A penny for your thoughts, अपने विचारों के द्वारा किसी व्यक्ति से कुछ पूछ लेना, okay. A sea change, a sea change, a sea change यानी होता है पूर्ण परिवर्तन। यदि सी चेंज हो गया तो क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा परिवर्तन आ जाएगा, okay. A shot in the arm, उत्साहवर्धक प्रोत्साहन, ठीक है, किसी व्यक्ति को एनकरेज करना कोई काम को करने के लिए या फिर उकसाना। A storm in a tea cup, बात का बतंगड़ बनाना, छोटी छोटी बातों पर क्या कर लेना, बात का बतंगड़ बना लेना, उसे बोलते हैं storm in a tea cup. Next है हमारा a wet blanket, a wet blanket होता है कबाब में हड्डी, हड्डी सॉरी, मजा किरकिरा करने वाला, ठीक है, जो व्यक्ति अच्छा वाला मजे कर रहे थे लोग लेकिन उसे क्या कर देते हैं, डिस्करेज कर देते हैं, हतोत्साहित कर देते हैं, okay. A wolf in sheep's clothing, तो देखिए वॉल्फ यानी होता है भेड़िया, भेड़िया क्या है, तो भेड़, भेड़ की खाल में भेड़िया, एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही ज़्यादा कैसा रहता है, बेकार रहता है, हाइपोक्राइट रहता है, ठीक है, या फिर a dangerous person pretending to be harmless, ठीक है, जो ऐसा व्यक्ति जो किसी व्यक्ति को हानि पहुंचाता है। एसिड टेस्ट, ठीक है, एसिड का यदि टेस्ट हो रहा है तो क्या हो गई, अग्नि परीक्षा, ओके, अग्नि परीक्षा, acid test. Add insult to injury, ये फिर से आ गया, ओके, इसका मतलब क्या होता है, नमक पर, जले पर नमक छिड़कना, sorry, okay. All and sundry, हर, हर कोई बिना भेद के, ओके, ऑल एंड सन्ड्री होता है एवरी विदाउट डिस्ट्रैक्शन, ठीक है, किसी भी चीज़ पर डिस्ट्रैक्शन नहीं होना, कोई भी विभेद नहीं होना, ठीक है, इंक्लूड करना, सबको इंक्लूड करना। All our might and main होता है फुल फोर्स, ठीक है, फुल फोर्स, एड़ी चोटी का जोर लगा देना, पूरी ताकत लगा देना, फुल फोर्स लगा देना। नेक्स्ट है हमारा ऑल थम्स, ऑल थम्स एक क्लमसी पर्सन, ठीक है, अ क्लमसी पर्सन फिजिकली एक्वर्ड या बहुत ही ज़्यादा अनाड़ी व्यक्ति, भद्दा व्यक्ति, खराब व्यक्ति। अल्फा एंड ओमेगा, ठीक है, the beginning and the end, okay, शुरुआत और अंत होना किसी चीज़ का। अल्फ़ाबेट सूप यानी क्या होता है, किसी चीज़ को ख़राब कर देना, a metaphor for a evidence of abbreviation of acrimonious, शब्दों के लघुपद से ज़्यादा, ज़रूरत से ज़्यादा बोलना, ठीक है। अल्फ़ाबेट शोप यानी क्या होता है, एक इसका मतलब होता है परेशानी में फंस जाना, अल्फ़ाबेट शोप, ओके, या फिर किसी भी चीज़ को ज़्यादा बढ़ाना, ओके, एग्रावेट करना, बढ़ाना किसी चीज़ को। Apples and oranges, apples and oranges two unlike things in और पीपल, दो अलग अलग चीज़ों की बात करना, apple and oranges, okay. Next हमारा as daft as a brush, extremely silly, बहुत ही ज़्यादा मूर्ख व्यक्ति, ओके, बेहद मूर्खतापूर्ण ढंग से किसी काम को करना, a daft as a brush. Next हमारा a fit as a fiddle यानी होता है strong and healthy, okay, powerful होना किसी व्यक्ति का, अच्छा एवं स्वस्थ होना, हेल्दी होना, ओके। नेक्स्ट हमारा एट लार्ज, एट लार्ज यानी क्या होता है, अ क्रिमिनल एस्केप्ड और नॉट एट कैप्चर्ड, एक ऐसा व्यक्ति जो फरार है, ठीक है, एस्केप्ड है लेकिन अभी तक उसे पकड़ा नहीं गया है, एट लार्ज होना या फिर फरार होना। नेक्स्ट हमारा एट लॉन्गर हेड्स, ठीक है, इन कॉन्फ्लिक्ट विद समवन, लड़ाई होना, झगड़ा होना, okay, at loggerheads head, okay. At six and seven, at six and seven यानी होता है अव्यवस्था फैल जाना, ठीक है, इन डिसऑर्डर और कंफ्यूजन हो जाना बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, समझ में नहीं आना कि करना क्या है। Back to square one, back to square one होता है फिर से प्लान करना, ठीक है, जो आपने पहले सोचा था उस पर रिकंसीडर करना, पुनः विचार करना, to return to the straight point, okay, starting point. Next हमारा back to the drawing board, back to the drawing board यानी नए सिरे से सोचना, ठीक है, ये वही है बैक टू स्क्वायर वन और back to drawing board, okay. Next हमारा बी गोइंग प्लेसेस यानी होता है सफल हो जाना, टैलेंटेड होना, सफल हो जाना, ओके, या फिर टैलेंटेड व्यक्ति। Be in the red, be in the red यानी होता है हानि में होना, बी इन द रेड यानी होता है हानि में, जब आप रेड, ठीक है, रेड एरिया में तो आप क्या होगे, हानि में रहोगे। यदि आप कोरोना में रेड जोन में हो तो आप कैसे रहोगे, हानि में रहोगे, ओके। नेक्स्ट हमारा be in two minds, be in two minds यानी होता है समझ नहीं पाना कि करना क्या है, ठीक है, दुविधा में होना, okay. Be out of order, be out of order, a device not working properly और एट ऑल, उपकरण का काम नहीं करना। जब भी कोई चीज़ आउट ऑफ ऑर्डर हो जाती है तो वो काम करना बंद कर देती है, ओके, ख़राब हो जाती है, उन्हें पता होता है कि एक साल के बाद चीज़ ख़राब हो जाएगी तो वो एक साल की देते हैं, एक साल वाली चीज़ों में, ओके।
तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद आपका।